नमस्कार, मैं हूँ सौरभ बोरासी, आप देख रहे हैं fish farming in low cost channel. हमारे चैनल की तरफ से आप सभी को गणतंत्र दिवस की बहुत सारी शुभकामनाएँ। आज के वीडियो में हम ये देखेंगे कि murrel मछली को हार्वेस्टिंग के दौरान आने वाली समस्या से हम कैसे बच सकते हैं। बहुत लोगों को समस्या लगती है, बाकी हमारे लिए तो समस्या नहीं है अगर जानकारी है तो। बहुत सारे लोग ये समझते हैं कि murrel कीचड़ में घुस जाती है या फिर उसको पकड़ना बहुत मुश्किल होता है, तो ऐसा नहीं है। इस वीडियो में वही चीज़ मैं दिखाऊंगा आपको कि कैसे आप पकड़ सकते हैं, जो मैं हमेशा वर्बली बताता था, आज मैं दिखा के बताता हूँ।
सब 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 एक ही
सबसे पहले तो आपको क्या करना है कि आपको 70% माल, 70 टू 90% माल, या यूं कहूँ कि आपको कैसे पता चलेगा कि 70 या 80-90% माल निकल गया है, तो आप पानी 1.5 फीट 2 फीट पानी पे जितना चाहें उतना जाल चलवाएं। जाल से जितनी मछलियां आ जाती हैं, ये मान के चलिए कि वही आपका परसेंटेज पूरा मछली है। जब आपकी मछलियां निकलना बंद हो जाए, मान लीजिए आपने जाल चलाया, पहला जाल, सपोज कि 1 टन माल है आपके तालाब में, तो पहले जाल में ही आपका 400 केजी 500 केजी माल आ जाएगा। फिर आपने सेकंड जाल चलाया तो आपका 300 किलो आया, फिर आपने चलाया तो 50 किलो आया, फिर चलाया तो 20 किलो 25 किलो आया, फिर चलाया तो ऐसे 5-10 किलो। तो आप समझ जाइए कि अब जाल से नहीं आएगा, अब आपको पूरा पानी खाली करना है। जैसे आप देख सकते हैं ये, ये जाल में जो है वो 6 कुंटल के आसपास माल जो है एक बार में निकला, 6 से 7 कुंटल। उसके बाद जो है इसकी रफ्तार धीमी हो गई थी और फिर धीरे धीरे जो है वो ख़त्म ही हो जाती है, फिर जाल से आना बंद हो जाता है। तब आप समझ लीजिए कि आपका माल जो है अब पानी को सुखाने के लिए तैयार है आपका तालाब। अब, अब तालाब को कैसे सुखाया जाए, आप ये देखिए तरीका।
ये तालाब में पहले से 10 बाई 10 का एक छोटा गड्ढा कराए थे, जिससे कि पानी निकालने में आसानी होगी। और ये पूरे तालाब से मछलियाँ जो हैं वो लास्ट में उस छोटे से गड्ढे में पहुंच जाएगी, तो पकड़ने में बहुत आसानी होगी। ये हमारी murrel है जिसकी हार्वेस्टिंग हो रही है।
मेन जाल से तो माल निकाल लिए हैं 90 परसेंट, पर 10 परसेंट जो रहता है वो इस तरीके से अगर आप पहले ही छोटा गड्ढा बना दें तो बहुत आसान होता है मछली को निकालना।
ये काम आप तालाब जब सूखा रहे या सूखने वाला रहे, सुखा के आप ये 10 बाई 10 का एक फीट गड्ढा कर सकते हैं। फिर जब 10 बाई 10 में पानी रहेगा तो फिर उससे भी पानी निकालने के लिए आप जैसा देख सकते हैं, एक फावड़े से या किसी चीज़ से एक, एक डेढ़ बाई डेढ़ का छोटा सा गड्ढा करके उसमें आप मोटर रखिए और फिर वो 10 बाई 10 से भी पानी पूरा निकल जाएगा और आप अपनी मछलियों को चुन के निकाल सकते हैं बहुत आराम से। इसमें कोई भी समस्या नहीं होती है। मान लीजिए कि आपके पास पहले से पानी भरा है और आपने नई गड्ढा की है तो कोई बात नहीं, आप नेक्स्ट टाइम कर दीजिएगा, कोई जल्दी नहीं है इस बार निकाल के। पर यह है कि आप गड्ढा करने से आसान होता है और अगर आप डायरेक्ट ही मतलब नेचुरल आपके पास इतना गहरा ढलान होता है तो उसमें आपको इतना चिंता करने की बात नहीं है, वो हो जाता। हमारे कई तालाब में नेचुरल ऐसा ढलान है। लास्ट वीडियो में जब मैंने दिखाया था तो उसमें नेचुरल ढलान थी, उसमें गड्ढा करने की कोई ज़रूरत नहीं थी, तो आप वैसा रहने दीजिएगा जिसके पास नेचुरल गड्ढा है। अगर चैनल पे नए आए हैं आप तो उससे subscribe कर लीजिए और शेयर कर दीजिए दूसरों को भी, जिससे कि ये इन्फॉर्मेशन दूसरों को भी मिले। और पसंद आए तो लाइक कीजिए, कोई सवाल हो तो कमेंट कीजिए। और अगर murrel सीड आपको इंडिया में किसी भी कोने में चाहिए हो तो आप दिए गए नंबर पे व्हाट्सअप कर सकते हैं। चलिए नेक्स्ट वीडियो मिलते हैं।